रोश्टी का पर्व दिपावली सभी की जीवन में नई उर्जाता प्रवाह करता है दिपावली में दियों का खास महत्युक होता है आज हम राजधानी लखनव के कानहा उपन पहुँच चुके हैं जहां पर गोबर के खुपसुरत दिये बनाय जा रहे हैं इन दियों की खासियत में बता दूँ कि ये दिये गोबर के बने हुए हैं और इको फ्रेंडली हैं जहां भी दिये रखे जाते हैं उसकी बाद ये दिये वेस्ट नहीं होते हैं बलकि इन दियों से तुलसी का पौधा उख जाता है सिर्फ क्या खासियत दियों की किस तरह से इनको बना कर त्यार किया गया है मैडम 80% गोबर, 10% मिट्टी और 10% लक्टी के बुरादा दया गया है जो ये कहीं भी जलाए जाएंगे तो जलाने के बाद ये तो गोबर वही दिये वहीं गल जाएंगे और वहीं पे बीज जनम जाएंगे उख जाएंगे तुलसी के पौधी कितना order हैす बार कहाँ कहाँ पर और दिये जाने वाले हैं संक được 10.000.00 लचमन मेला में और एक लाक अजुद्यमें जलाए जाना है लगभाग क्नी महिलाओं के यहां पर रोजगार मिल रहा है इसकी अगालत है कि इसके आपको ट्रेनिंग दी गई कैसे सीखा आपने बना बिटिया अंतर का लंग बनाओ तो बनावे लागे मैं से तो बना ले लागे कि आपने सिखा है किम दी ये बनाती दिन भर में अपता बेगी नहीं बेटा है लेकिन ये है कि दोस्तों को पढ़ाई से लग लग यहां छिटैने नहीं कि ईटाम कारकर कि ठीय मत मeszृति है तृए है यहां पर एच्छा बजे लगने हैं शालीम्रिदें का समया हाँ तो है चाइनीज जीवी तुल्ल्ला में गोबर की ये ढेक है कहीं से पीछी नहीं है इनकी खुप्सूरती आप देख सकते हैं, बड़ी ही महनत के बाद इन खुप्सूरत दियों को बना कर तयार किया गया है, यही नहीं, आप यह गोबर का गमला भी देख सकते हैं, कोई कहेगा इसे देखकर कि यह गोबर से तयार किया गया है, इसके साथी साथ गोबर की और ये फवन सामिग्री भी गोबर से बनाई गई है और सबसे खास बाद जो है वो मैं आपको दिखा दूं कि दीपावली में गनेश और लक्षमी जी की पूजा की जाती है और इस खुब्सूरत मूर्टी को भी गोबर से ही इस काना उपन में ही महिलाओं ने बनाकर तयार कि है किनि सुभधा हो गई अब पहले पती कमाते थी अब याप भी पैसे कमा रही है तो कितनी सुभधा हो गई जंदगी में तो लिए बहृत सुभधा है में पहले कॉन सी चीजवे устрой जो पैसे नहीं आपके पैसे साँ में बहुत फार्क है पहले का का लाइफश्ल और का परिवार वालों का क्या खायना है क्या वो खोश है जी बिल्कुल सब लोग खुश हैं सब लोग इंफेक्ट हैं अच्छा पूरी फैमली यहीं पे है यह दिये आने वाले दिनों में राज्धानी लखनव के लक्षमन जूला पार्क में भी आपको करीब देर लाग की संख्या जलते हुए नजर आने वाले हैं ताती सारे आपको आयोध्या के देव दीपावली में भी यही दिन करीब एक लाग की संखा में जलते हुए नजर आने वाले हैं आज की हमारे इस वीडियो में बस अतना है पर उत्रप्रदेश से जुड़ी तमाम जानकारियों के लिए देखते रहें और करते रहें बातें यू पी नमस्कार